Hello everyone and welcome back to another vlog. आज के Vlog में दोस्तों मैं आपको दिखाने वाला हूं अपना घर। दोस्तों जैसे कि आप लोग जानते हैं ये जो मेरा दिन है ये आखिरी दिन है मेरा इस गांव में। तो आज मैं आपको अपना घर दिखाने वाला हूं। अभी तक मैंने आपको अपना घर नहीं दिखाया, सिर्फ बाहर से आपको दिखाया हुआ है, आपने देखा होगा। एक बार मैं फिर से आपको बाहर से दिखा देता हूँ, फिर हम लोग आज घर के अंदर जाएंगे। अभी मैं घर के जस्ट सामने में ही बैठा हूँ, तो दिखाता हूँ सबसे पहले आपको घर के बाहर का सीन, फिर चलते हैं अंदर। ये है मेरे घर का सीन बाहर का। बाइक खड़ी हुई है मेरी। यहाँ से ये कच्चा वाला घर है और ये पक्का चाचा वाला घर है, और जाने का रास्ता यहाँ से। चलिए चलते हैं अंदर। ये दरवाज़ा है, तो कुछ इसी तरीके का घर है मेरा, देख सकते हैं। ये दूध का डल्लू है और इस तरफ का यहाँ पर इस तरह का सीन है। मीटर यहाँ पर लगा हुआ है हमारा। बिजली का जो भी काम है वो सारा यहाँ हो जाता है। देख सकते हैं बोर्ड वगैरह रखा हुआ है। हालांकि यहाँ अंधेरा है अभी, लाइट तो आप देख सकते हैं है, लाइट आज है, बहुत अच्छी बात है। और इस तरफ है बाथरूम नहाने वहाने का, हालांकि कोई नहाता नहीं है, मेरी दादी वगैरह नहा लेती हैं, बुआ वगैरह नहा लेती हैं। और यहाँ है बर्तन धोने का, पानी भर के रखा हुआ है, ये बटुई बोलते हैं इसको। और खटिया है। बाकी यहाँ पर भाई ने हेलमेट वगैरह यहाँ पर रखा हुआ है। और आगे चलें तो यहाँ पर कुछ इस तरीके का सीन देखने को मिलेगा आपको। एक ऊपर छत है, छत पे जाने का रास्ता यहाँ पर है, सीढ़ी का ये वाला, यहाँ से ऊपर जा सकते हैं। हालांकि ऊपर कुछ खास है नहीं, इसलिए ऊपर नहीं जा रहा हूँ। आगे चलते हैं घर के। यहाँ देखिए इस छत पे जा नहीं सकते, इस छत पे जाने का रास्ता नहीं है। पहले यहाँ पर था सीढ़ी, उसको तोड़ दिया गया है, अब तोड़ के यहाँ बना दिया गया है। तो अब इसका सीढ़ी जो है वो बाद में बनेगा। यहाँ बनता है खाना, देख सकते हैं दो सिलेंडर रखा हुआ है, एक खाली एक भरा हुआ है। और ये गैस है। हालांकि एक चूल्हा यहाँ पर भी है बनाने के लिए, देख सकते हैं ये जो चूल्हा बना हुआ है लकड़ी पे पहले बनता था, लकड़ी से खाना, तो वो यहाँ पर बनता था पहले, लेकिन अभी नहीं बन रहा है। और चद्दर की ऐसे छत यहाँ पर रखी गई है। अंदर एक यहाँ पर एक कमरा है, सो रहा है इसमें मेरा भाई। और एक कमरा यहाँ पर है जिसमें खाना वगैरह रखते हैं। और यहाँ पर मैं आपको अपना कमरा दिखाता हूँ। ये देखिए ये है कमरा मेरा। लाइट चालू करता हूँ, ये देख सकते हैं ये है कमरा मेरा। तो बैग पैक करके यहाँ पर रखा हुआ है मैंने, देख सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आज जाना है घर, तो बैग पैक कर लिया है मैंने। सामान भी ज़्यादा रखना नहीं था, सामान वगैरह रख लिया है। और यही है मेरा रूम फाइनली। एक पंखा है यहाँ पर, ऊपर में पंखा नहीं है यहाँ पर कोई, बस यही है कि नीचे वाला पंखा है, इसी को चला के यहाँ पर गुजारा होता है। लेकिन यहाँ पर ये आवाज़ काफ़ी ज़्यादा करता है, मैं आपको आवाज़ सुनाता हूँ। लेकिन हाँ, भले आवाज़ करता है लेकिन हवा बहुत तेज़ देता है, क्योंकि ये पुराना पंखा है। तो बोलते हैं ना ओल्ड is gold, वही हाल है। और बाकी कुछ इसी तरीके का रूम है। रूम ज़्यादा अच्छा तो नहीं कहूँगा, लेकिन हाँ ख़राब भी ज़्यादा नहीं है। यहाँ पर देख सकते हैं कलर वगैरह उतर गया है, लेकिन हाँ सही है। इस रूम की खासियत ये है कि बाहर का जब मौसम गर्म होगा तो ये जो कमरा रहता है ये ठंडा रहता है। चलिए अपने कमरे की लाइट बंद करते हैं और निकलते हैं आगे। ये रही मेरी बुआ। बुआ कहाँ हाल चाल है? नींद नहीं आती है का आज? दर्द करता है का कुछ?
मोर पिरात है।
अच्छा, नींद नहीं आती है का? सोई जा तनी के आराम कर लिया।
कहाँ जाता है तू?
हाँ हाँ जाता ही आज।
अबे कब गई है?
यह तो अबे रही है, मेरे भाई की बात कर रही है।
तू कमल हुआ है का बुलाए है बप्पा?
हाँ हमका हाँ कहें नहाओ कि नहीं आज?
नहीं कर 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 बोलो तो है बैठिया।
अच्छा ये है दोस्तों मेरे कमरे का बाहर का सीन। और यहाँ एक हॉल टाइप का है, देख सकते हैं। ये इस पर मेरा भाई सोता है रात में। और ये अलमारी है, यहाँ पर भी एक बोर्ड लगा हुआ है। और ये है टीवी जो कि कभी चलती नहीं है। और ये बक्सा रखा हुआ है हमारा, एक ट्रंक है। और इसमें मैं आपको दिखाता हूँ थोड़ा सा लाइट मार के। देखिए ये है खजाना। जब प्याज महंगी हो जाती है तो ये खजाने की तरह काम आती है। ये हमारी खेत से उगी हुई है। और बाकी हम लोग आगे चलते हैं। यहाँ पर ये जो कच्चा वाला घर मैंने आपको दिखाया था बाहर से मिट्टी का, वो यही है। वहाँ तक पक्का है। इसके उधर ये जो गेट आपको दिख रहा है, इसके गेट के उधर पक्का है और जस्ट गेट के इधर जो है सारा कच्चा है। देख सकते हैं सब गिर रहा है पूरी तरीके से। ये देखिए किस तरीके से बनाया गया है। पुराने जो लोग थे उन्होंने ये सब बनाया गया है, लेकिन आज के जो लोग हैं वो तो ये बना नहीं सकते। और ये सब आप सामान देख सकते हैं। वो मैंने आपको बताया था ना, सीढ़ी है जो सीढ़ी तोड़ के बना दिया घर है। तो ये सीढ़ी का दरवाजा हुआ करता था पहले। ये इसको बोलते हैं यहाँ पर खैची, ये ढकने के काम आता है कुछ। और ये है दीवार मिट्टी की। और हाँ, एक चीज मैं आपको बताता हूँ, ये जो छत आप देख रहे हैं इसकी खास चीज मैं आपको बताता हूँ बाहर जाके। यहाँ से ये जो दरवाजा है इससे बाहर निकलता हूँ। देखिए यहाँ अंगना टाइप का है, ये खुला है, ये भी पूरा मिट्टी का ही है। देखिए यहाँ पर खास चीज ये है कि ऊपर में भी आप जा सकते हैं। हालांकि अब कोई जाता नहीं है, पहले जब ये सही हुआ करता था तो ऊपर कुछ ना कुछ सामान रख दिया जाता था। पुराने जो लोग थे वो ऐसे ही करते थे, उनका घर ऐसे ही बना होता, ऊपर में आप कुछ भी सामान रख सकते हैं। और हाँ, हमारे घर के अंदर एक नीम उग गई है, यहाँ पर आप देख सकते हैं काफी बड़ी हो गई है। इसको देखिए किस तरीके से रखा गया है, डंडा वगैरह लगा दिया गया ताकि ये तिरछी ना हो और सीधा ऊपर जाए। हालांकि जब ये घर बनेगा तो देख लिया जाएगा नीम कहाँ रहेगा, बाहर या फिर अंदर, उसको तो बाद में देखेंगे। लेकिन हाँ, ये जो दीवार है ये धीरे धीरे गिर रही है, जैसे कि आप देख सकते हैं मिट्टी जो है वो कट रही है बारिश से। ये देख सकते हैं यहाँ पर कितना ज्यादा खराब हो चुका है ये जो दीवार है। और ये जो घर मैं आपको दिखाता हूँ ये तो पूरी तरीके से गिर ही चुका है और पुराना सामान यहीं पर रखा हुआ है हमारा सारा। लेकिन हाँ, यहाँ हमें बहुत देख के जाना पड़ता है क्योंकि यहाँ पर सांप वगैरह बहुत निकलता है, क्योंकि यहाँ कोई आता जाता नहीं है। ये देख सकते हैं ये है पुराना सामान यहाँ पर रखा हुआ है। ऐसे लग रहा है यहाँ पर खुदाई चालू है, पूरी तरीके से गिर रहा है घर। ये देखिए यहाँ पर ऊपर जाने का ये रास्ता है, यहाँ से पुराने लोग ऊपर जाते थे, ये देखिए। और ये सब जो पुराना सामान है, गाँव में जितने पुराने चीज, पुराने जो लोग हुआ करते थे वो ये सब यूज किया करते थे, लेकिन आज के टाइम पे कोई ये सब यूज नहीं करता है, तो ये सब फेंके हुए हैं अभी। जो मेरी दादी हैं वो ये सब यूज करती थी, लेकिन आज के टाइम में इतनी फैसिलिटी आ गई है कि ये सब काम नहीं आते हैं, इसलिए यहाँ पर रख दिए गए हैं। और जस्ट इसके साइड में एक और रूम है जहाँ पर जाने से मेरे को काफी ज्यादा डर लगता है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर ना लकड़ी वगैरह रखी गई है, तो यहाँ पर कोई भरोसा नहीं है सांप का, कभी भी आ सकता है। हालांकि यहाँ पर पहले भी सांप वगैरह निकल चुका है, इसलिए काफी ज्यादा डर लगता है। अंदर मैं नहीं जाऊंगा, आपको बाहर से दिखा रहा हूँ। और देखिए ये जो दीवार है नीचे से गिर चुका है, ऊपर में भी आपको हालत देख ही रहे हैं काफी ज्यादा खराब है ऊपर का भी। तो ये मिट्टी का घर है मेरा गाँव में। हालांकि ये हम ही लोग का घर है, मैंने आपको पहले ही बताया। उधर जो चाचा का मेरा घर है वो बन चुका है पक्का, और ये जो कच्चा वाला है ये मेरा घर है। हालांकि इससे निकलते हैं बाहर और हम लोग चलते हैं बाहर। फिलहाल चलते हैं दोस्तों छत के ऊपर, मैं भी देख लेता हूँ छत। जब से आया हूँ अभी तक छत का नज़ारा मैंने देखा नहीं।
तो ये देख सकते हैं ये है छत मेरा, और ये भी एक कमरा है। और जस्ट मेरे घर के पीछे है मेरी चाची का घर। और ये वाला जो घर है ये चाची का ही घर है, ये उनका अंगना है, नलका लगा हुआ है, वो है मेरा कुआं। देखिए यहाँ ऊपर से सब चीज़ दिखाई दे रहा है। और ये जो छत है जहाँ पर हम लोग जा नहीं सकते, अब सीढ़ी जब तोड़ दी गई है, देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, ये रहा वो वाला छत जिस पे हम लोग अब जा नहीं सकते। बाकी ये सामने हमारा बड़ी सी नीम जो कि बहुत ज़्यादा पुरानी हो चुकी है, एक नई नीम तैयार हो रही है उधर। तो यही था दोस्तों mera ghar, मैंने आपको पूरा अपना घर दिखा दिया है। अभी भी मैं अपने छत पे ही हूँ। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल कर दीजिएगा। हम मिलेंगे आपको अगली वीडियो में। Bye bye, see you next time.